Hey everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट सर्टिफिकेशंस। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें सीखी हुई हैं Digital Marketing की फील्ड में, राइट। हम लोगों ने अलग-अलग मॉड्यूल्स जो है वो कवर किए हैं, बट जब हम लोगों ने अलग-अलग मॉड्यूल्स कवर किया, बड़े सारे कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने सीखा, हम लोगों ने वर्डप्रेस सीखा, हम लोगों ने गूगल एड्स सीखा, Facebook Ads सीखा, बेसिक Digital Marketing सीखी, ईमेल मार्केटिंग सीखी। अब जब कभी भी हम जॉब के लिए अप्लाई करने जाते हैं, या जॉब नहीं, मान लेते हैं हम इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करने चाहते हैं, तो वहाँ पर जो है बड़े सारे सिनेरियोज में हमसे सर्टिफिकेशंस मांगे जाते हैं। तो बड़ी सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बड़े सारे ऐसे अप्रोचेस हैं जहाँ से आप जो है ऑनलाइन सर्टिफिकेशंस अर्न कर सकते हैं। उन सब के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा, बट जो सबसे फेमस सर्टिफिकेशंस हैं जिनके बारे में आपसे पूछा जा सकता है और एज अ बिगिनर ये आपके लिए मायने रखते भी हैं। अगर आपने कहीं से Digital Marketing का कोर्स किया, लेट्स से आपने किसी Institute से Digital Marketing का कोर्स किया, तो वहाँ का एक तो सर्टिफिकेशन वहाँ का हो गया, राइट। उसके बाद भी जो अलग-अलग बॉडीज़ हैं, सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं, जैसे गूगल है, हबस्पॉट है, Twitter के भी अपने सर्टिफिकेशंस हैं, Facebook के भी अपने सर्टिफिकेशंस हैं, और भी बहुत सारी ऐसी इंडिविजुअल बॉडीज़ हैं जिनके सर्टिफिकेशंस एक्चुअली मैटर करते हैं। तो किस टाइप से आप उनके सर्टिफिकेशंस ले सकते हैं, कितने वो सर्टिफिकेशंस यूजफुल हैं, कहाँ से आप उन सर्टिफिकेशंस को, किन Website के ऊपर जाना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी बार आप सर्टिफिकेशंस ले सकते हैं, अगर आप उन एग्जाम्स में पास नहीं होते तो फिर आपको क्या करना है, ऐसे बड़े सारे चीज़ों को हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस, जैसा मैंने बताया आपको कि अगर आपको एक बेसिक फंडामेंटल नॉलेज है Digital Marketing की, तो आप बहुत सारे ऐसे सर्टिफिकेशंस हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जिनके लिए आप कंसीडर हो सकते हैं। बट आपको ध्यान रखना है कि आप किन सर्टिफिकेशंस के लिए जा रहे हैं। वैसे अगर मैं बात बताऊं, जैसे हमने बड़े सारे नाम लिए अभी आपके सामने कि हबस्पॉट के सर्टिफिकेशंस हैं, Twitter के हैं, Facebook के हैं, गूगल के हैं, जिनमें अभी इस पर्टिकुलर वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं अबाउट गूगल सर्टिफिकेशंस कि जो गूगल के सर्टिफिकेशंस हैं Digital Marketing की फील्ड से रिलेटेड, वो कौन-कौन से सर्टिफिकेशंस हैं, उनकी क्या वैल्यू है और किस टाइप से हम इन सर्टिफिकेशंस को ले सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो गाइज, अगर हम गूगल के सर्टिफिकेशंस की बात करें with regards to digital marketing, वैसे गूगल के और भी बहुत सारे सर्टिफिकेशंस होते हैं अलग-अलग इंडस्ट्री के, राइट, जैसे डेवलपर्स के लिए अलग टाइप के सर्टिफिकेशंस हो सकते हैं। इसी तरीके से Digital Marketing फील्ड की अगर हम बात करें या डिजिटल मार्केटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें, तो मेजरली दो अप्रोचेस हमें दिखाई देती हैं, दो तरीके के ऑप्शंस हमारे सामने होते हैं। तो first option is Google digital unlock course, right. Google का डिजिटल अनलॉक एक कोर्स है जिसको आप करेंगे, राइट, ऑनलाइन कोर्स ही है। कुछ वीडियोस आपको जो है वो देखने पड़ेंगे, उन वीडियोस के साथ कुछ सिंपल सी क्विजेस होते हैं, क्योंकि देखो कोई भी सर्टिफिकेशन, चाहे वो गूगल दे चाहे वो हबस्पॉट दे, वो कुछ ना कुछ असेसमेंट ज़रूर करेंगे, राइट। असेसमेंट मतलब कोई छोटा सा टेस्ट या क्विज, इस टाइप की चीज़ें वो ज़रूर करेंगे, राइट। बिना उसके वो आपको सर्टिफाई नहीं करेंगे। बट ये चीज़ें उतनी भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती क्योंकि इनका पूरा करिकुलम पहले से डिफाइन होता है, जो कोर्स करिकुलम है वो डिफाइन होता है, सारे वीडियो लेक्चर्स पहले से दिए होते हैं, सारा कंटेंट होता है। अगर आप थॉरली या सीरियसली उसको कंज्यूम करेंगे, राइट, उस कंटेंट को कंज्यूम करेंगे तो बड़ा ईजी है आपके लिए उन क्विजेस को सॉल्व करना है, जो बेसिक से छोटे-छोटे क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व करना। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि दो फेमस सर्टिफिकेशंस हैं uh, जो कि हैं बेसिकली गूगल का डिजिटल अनलॉक्ड कोर्स पहला certification and the second one is skill shop Google का। इसके अंदर मल्टीपल अलग-अलग सर्टिफिकेशंस हैं। आप गूगल एड्स में काम करते हैं, आप दूसरे uh, किसी uh, जो uh, हम कहें टूल है या सॉफ्टवेयर है गूगल का उसके ऊपर काम करते हैं, दूसरी टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं, कुछ और आप निश में काम करते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप गूगल के स्किल शॉप पे जा सकते हैं, वहाँ से जो है कोई स्किल ले सकते हैं, मतलब उनके जो वीडियो कोर्सेज या उनके जो कोर्सेज हैं उनको ऑप्ट कर सकते हैं और उसके बाद उन कोर्सेज से रिलेटेड जो भी एग्जाम्स हैं वो आप क्लियर कर सकते हैं और आपको सर्टिफिकेशन मिल जाएगा, राइट। तो अभी आपको समझ में आया। तो मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ गूगल का डिजिटल अनलॉक्ड जो कोर्स है इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से हमें सिंपली जाना है Google digital unlocked course, right. यहाँ पर आप चले जाएं और यहाँ पर आप देख रहे हैं लर्न डिजिटल विद गूगल। ये जो आ, एक आप Website देख रहे हो, this is basically the official website of Google garage certificate. को Google garage certificate, digital garage certificate भी बोलते हैं। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आ, इन्होंने पूरे कोर्स के बारे में बताया हुआ है, राइट, इस कोर्स में क्या-क्या चीज़ें हैं एंड आफ्टर दिस कोर्स आपको ये सर्टिफिकेशन मिल जाएगा और बेनिफिट्स भी बताए हुए हैं उनके, आखिर जब सर्टिफिकेशन आपको मिलेगा तो उसके एक्चुअल बेनिफिट्स क्या हैं। जो पहला बेनिफिट है वो इंप्रूव योर सीवी, ठीक है, सीवी में आप लिख सकते हो that you are Google digital unlocked certified person, right, तो वो चीज़ भी आप मेंशन कर सकते हो। अब जॉब में भी ये चीज़ इंपॉर्टेंट होती है आपकी और अपने करियर को जो है विंग्स दे सकते हो, राइट, अपने करियर को और ज़्यादा ग्रो कर सकते हो इसके थ्रू। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं कि सर्टिफिकेशन हमें किस तरीके से हेल्प करता है। बट अगर आप सीरियस हो Digital Marketing की फील्ड में, आप सीरियस हो जॉब या करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हो, देन इट्स अ मस्ट कि आप जो गूगल के सर्टिफिकेशंस हैं उनको आप लो। और बड़े सारे सर्टिफिकेशंस होते हैं बट स्टार्ट हमें गूगल के सर्टिफिकेशन से ही करना चाहिए, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी प्रोसेस उन्होंने दी हुई, अभी मैं उसके ऊपर भी डिस्कशन करूंगा आपसे। और टोटल इस कोर्स के अंदर कितने मॉड्यूल्स हैं, 26 मॉड्यूल्स हैं और हर मॉड्यूल के अंदर कितने कितने लेसन्स हैं और क्या क्या चीज़ें, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ही डिटेल में यहाँ पर दी हुई, right. After completion of all these 26 modules, जब इन 26 मॉड्यूल्स को आप कंप्लीट कर लोगे और जो भी इससे इसके रिस्पेक्ट में जो भी क्विजेस या जो भी असाइनमेंट्स हैं जब आप उनको कंप्लीट कर लोगे, then you will become digital unlocked certified, right. So you can see over here, यहाँ पर आप देख सकते हो फंडामेंटल्स ऑफ Digital Marketing से रिलेटेड ये एक कोर्स है जहाँ पर 26 मॉड्यूल्स हैं। मैं एक एक करके मॉड्यूल्स भी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ ताकि आप रिलेट कर पाओ जो भी आपने पढ़ा हुआ है उससे, राइट। तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि कौन-कौन से जो मॉड्यूल्स हैं यहाँ पर, ठीक है। जनरल बेसिक Digital Marketing है, फंडामेंटल्स इसीलिए लिखा हुआ है, राइट। तो सबसे पहला जो है ऑनलाइन अपॉर्चुनिटी यानी बेसिक, ठीक है, डिजिटल अनलॉक क्या है, डिजिटल अपॉर्चुनिटी क्या है, your first steps in online success, right. जब आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जा रहे होते हैं, ऑनलाइन ले जाना चाहते होते हैं, उस वक्त आप अपने गोल्स किस तरीके से डिसाइड करते हैं, ऑनलाइन प्रेजेंस आप अपना किस तरीके से बनाते हैं, ये सारे पॉइंट्स हैं। बिल्ड योर वेब प्रेजेंस है यहाँ पर, ठीक है, ऑनलाइन प्रेजेंस आपको जो अपना बनाना होता है, वेबसाइट्स किस तरीके से काम करती हैं, क्या क्या अप्रोचेज हैं, आप वेबसाइट किस तरीके से बना सकते हैं। Online strategy, get started with search, यानी कि सर्च इंजन्स किस तरीके से काम करते हैं, किस टाइप से आपके ऑर्गेनिक रिजल्ट्स दिखाई देंगे, किस टाइप से आपके पेड रिजल्ट्स दिखाई देंगे, ये सारी चीज़ें, right. Get discovered with search, right, search engine optimization की बात हो रही है यहाँ पर, राइट। यहाँ पर और ज़्यादा सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की बात हो रही है। उसके बाद पेड एडवर्टाइजमेंट की बात करें, यानी सर्च एड्स की बात करें, कैसे हम उन कैंपेन्स को इंप्रूव कर सकते हैं, लोकल लिस्टिंग्स की यानी गूगल माई बिजनेस वगैरह की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। सोशल मीडिया की बात हो रही है यहाँ पर, सोशल मीडिया के थोड़ा सा एडवांस चीज़ों की बात हो रही है, ठीक है। मोबाइल ओरिएंटेड जो मार्केटिंग है उसकी अप्रोच यहाँ पर जो है वो डिस्कस हो रही है। Make mobile work for you, get started with content marketing, connect through email, right, email marketing. तो यहाँ पर आप देख रहे हो बहुत सारे जो मॉड्यूल्स हम लोगों ने डिस्कस किए, उन सभी मॉड्यूल्स का एक ओवरव्यू टाइप का यहाँ पर है, right. Then there is display advertising, ठीक है, डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग डिटेल में है, वीडियो एडवर्टाइजिंग की बात हो रही, गूगल एनालिटिक्स, एनालिटिक्स की बात हो रही तो गूगल एनालिटिक्स की बात होगी यहाँ पर, ठीक है। किस टाइप से हम यूज़ कर सकते, किस टाइप से डेटा और इनसाइट्स को यूज़ करके हम लोग डिसीजंस लेते हैं, वो ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर मॉड्यूल वाले सेक्शन में होंगी। ऑनलाइन शॉप किस तरीके से क्रिएट करते हैं, ऑनलाइन बेचते किस तरीके से, और अगर हमें ग्लोबल मार्केट को टच करना है तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें हैं। अगर मैं सिंपली यहाँ पर जाकर क्लिक करूँ, वो मैं मॉड्यूल्स के बारे में डिस्कशन कर रहा था आपसे, अगर मैं सिंपली यहाँ पर जाके क्लिक करूँ तो पॉइंट इज कि आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, गूगल आईडी के थ्रू आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो, राइट। अगर आपको डिजिटल अनलॉक कोर्स लेना है तो आपको गूगल आईडी के थ्रू लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम जो है अपनी गूगल आईडी को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, और उसके थ्रू हम लोग यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं अगर यहाँ पर अपनी गूगल आईडी एक बार के लिए मैं एंटर करता हूँ, that is our Gmail ID, ठीक है, इसको मैं एंटर करता हूँ and let's click on continue, ठीक है। जैसे मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा, मैं इसको क्लोज करता हूँ, और भी ये मेरे से डिटेल्स मांग रहा है, तो मैं एक बार कुछ डिटेल्स यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है, डब्ल्यू एस क्यूब, और यहाँ मैं लिख देता हूँ टेक, राइट। ये मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो एंटर कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं no thanks, no thanks, no thanks कर देता हूँ। यहाँ पर आपको ईमेल्स के थ्रू ये कुछ नोटिफिकेशंस वाली चीज़ें भेजेंगे। तो if you are not interested you can just simply select this no thanks thing over here. I am not a robot, right. और यहाँ पर कुछ मिस हो रहा है आई बिलीव, बिकॉज ये okay I have to check this thing, वो यहाँ पर नेक्स्ट वाला बटन नहीं दिख रहा था। तो you have to make sure कि सारी चीज़ें, छोटी से छोटी चीज़ें भी करेक्टली सेटअप हैं। Now here it is.
गूगल का जो हमारा डिजिटल अनलॉक्ड है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। Now they have sent us a mail, ठीक है, वो मेल को मैं वेरीफाई कर लेता हूँ आपके सामने, ठीक है। एक बेसिक सा मेल इन्होंने भेजा है ताकि ये कंफर्मेशन हो सके कि जो आपने ईमेल एड्रेस एंटर किया वो सही है, क्योंकि इसी ईमेल के थ्रू फर्दर कम्युनिकेशंस होंगे, राइट, और इसी ईमेल के ऊपर जो है आपको सर्टिफिकेशंस मिलेंगे, राइट। तो ये मैंने यहाँ पर आ, कर दिया इसको, राइट, कंफर्म कर दिया। मैं एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूँ and then I have to sign in, right. तो I will click on this sign in with Google, ठीक है, गूगल साइन इन को मैं यूज़ कर लेता हूँ बिकॉज अभी मैंने वेरिफिकेशन तो कर दिया है, तो गूगल साइन इन को मैं यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं चाहता हूँ मैनुअली भी मैं एंटर कर देता, बट मैं गूगल साइन इन वाली अप्रोच को ही मैं यूज़ कर रहा हूँ फॉर नाउ, राइट। एंड एक बार इसको हम लोग साइन इन हो जाने देते हैं, उसके बाद आपके पास यहाँ पर पूरा एक डैशबोर्ड और इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अभी आप क्या देख रहे हो, यहाँ पर कोई भी कोर्स नहीं है, you just have to click on this I am ready. और उसके बाद देख सकते हो आप, आपको अलग-अलग मॉड्यूल्स दिख रहे हैं। जैसे ये टोटल जो मॉड्यूल्स है ये 40 घंटे का, you have to consume this content for 40 hours and it's a good thing, it's a good thing, ठीक है। And then you can see you have this option get a business online, ये 3 घंटे का है, सो यू कैन गो अहेड और एक एक करके आप सारी चीज़ों को क्लियर कर सकते हो। तो इस वाले सेगमेंट में आप देख रहे हो 7 मॉड्यूल्स हैं, राइट, 7 मॉड्यूल्स हैं and you have 3 hours. This is of like beginner stage जो होती है उसका है ये, and it is absolutely free, right. तो ये सारी चीज़ें हैं and then we have to click on this start free course. इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और जो हमारा कोर्स है उसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ, right. And then we have to watch the videos. आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास अलग-अलग वीडियोस हैं। Once you have watched all these videos, जैसे यहाँ पर आप देखो लेसन्स हैं एंड देन आपको वीडियोस भी मिलेंगे, जिसमें स्टार्ट लर्निंग के ऊपर क्लिक करता हूँ। It's not only the videos, ठीक है, वीडियोस होते हैं, कुछ कंटेंट भी है। तो once you have completed this lesson, उसके बाद आपको जो है क्विज का ऑप्शन मिलता है। You can directly skip to quiz also and you can click on this take the quiz, right. तो जैसे जैसे आप क्विजेज, ये सारे जो क्वेश्चंस हैं आपके, इनको आप सबमिट करते जाओगे, इनको आप करते जाओगे, वैसे वैसे जो है आप असेसमेंट्स जो हैं वो पास करते जाओगे, या हम असाइनमेंट्स कहें या जो स्टेजेस हैं इनको आप क्लियर करते जाओगे और आप अपना जो सर्टिफिकेशंस है उसके और क्लोज होते जाओगे। तो अगर आपको कंप्लीट सर्टिफिकेशन चाहिए, गूगल का डिजिटल अनलॉक्ड का कंप्लीट सर्टिफिकेशन चाहिए, then what you have to do basically is आपको ये सारे जो है चीज़ें करनी पड़ेंगी और उसके बाद आपको गूगल का डिजिटल अनलॉक्ड सर्टिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये एक तरीके का हुआ। दूसरे तरीके का जो सर्टिफिकेशंस गूगल प्रोवाइड करता है that is skill shop Google. आपको यहाँ पर जाना है, ठीक है, गूगल स्किल शॉप के ऊपर जाना है, और क्योंकि ये भी गूगल का ही प्रोडक्ट है या ये भी गूगल का ही असाइनमेंट है, तो बेसिकली आपको ज़रूरत तो गूगल आईडी की पड़ेगी पड़ेगी, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से फिर से ये जो हमारी गूगल आईडी है इसी को मैं यूज़ कर लेता हूँ for the purpose of signing in, और इसको मैं कर देता हूँ अलाउ, राइट। तो ये एक एलएमएस है, एलएमएस काइंड ऑफ थिंग है, learning management system kind of thing है।
जहां पर हमें मल्टीपल कोर्सेज दिख जाते हैं। तो if I am going ahead and clicking on this browse thing, ठीक है, ब्राउज थिंग के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यू कैन सी ये अलग-अलग सेगमेंट के कोर्सेज हमारे सामने लेकर आ रहा है। गूगल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म से रिलेटेड कोर्सेज हैं, YouTube, Google my business, analytics से रिलेटेड, ठीक है, गूगल एड्स मैनेजर से related, Google cloud, Waze, Android authorised buyers, Google AdMob, अलग-अलग कैटेगरी सेगमेंट से रिलेटेड हमारे पास जो हैं यहाँ पर कोर्सेज हैं। हमारे पास ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनसे हम अपने आप को अपस्किल कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैं जाता हूँ सीधे गूगल एड्स के अंदर, तो गूगल एड्स के अंदर भी हमें मल्टीपल कोर्सेज देखने को मिलते हैं। जैसे गूगल एड्स के सर्टिफिकेशंस हैं, right, and Google ads search ad है यहाँ पर, राइट। तो what we can do is हम यहाँ पर आ जाते हैं, जैसे गूगल एड्स का सर्च सर्टिफिकेशन पे मैं क्लिक करता हूँ, मैंने सर्टिफिकेशन पे क्लिक किया। नाउ अगेन आप देख सकते हो कि ये साढ़े तीन घंटे का ऑलमोस्ट 3.7 आवर्स का बिगिनर लेवल का ये एक कोर्स है that you have to basically learn. पहले आपको इसको देखना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपको गूगल एड्स का जो सर्च असेसमेंट है इसको आपको पास करना पड़ेगा। It is of like 1.3 hours, ठीक है, 1.3 आवर्स का ये असेसमेंट है जिसको आपको क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। सर्च असेसमेंट है and it is required, right, pass the assessment and earn a certificate. तो if you want to earn a certificate आपको इस असेसमेंट को पास करना पड़ेगा। दूसरी चीज, ये सर्टिफिकेशंस लाइफ टाइम नहीं, ये बहुत अच्छी भी चीज है कि ये जो आपको सर्टिफिकेशंस प्रोवाइड कर रहे हैं these are not life time certifications. क्यों नहीं है लाइफ टाइम? क्योंकि देखो बड़े सारी चीजें चेंज होती रहती हैं। गूगल के सर्च में भी नए फीचर्स आएंगे, नई अप्रोचेज आएंगी, पुरानी चीज़ें चली जाएंगी, कुछ ना कुछ अपडेट होता ही रहता है। कभी इंटरफेस अपडेट हो जाता है, कभी कोई जो पुराना फीचर है वो आउटडेट हो जाता है, नई चीज़ें आ जाती हैं, नए तरीके से एल्गोरिदम्स को वो डिज़ाइन कर देते हैं, कुछ चीज़ें काम करती हैं, कुछ चीज़ें नहीं करती हैं। तो ओवर द टाइम ये सारी चीज़ें चेंज होती रहती हैं, राइट राइट। तो जब हम ये कह रहे हैं कि ओवर द टाइम ये सारी चीज़ें चेंज होती रहती हैं, तो फिर हमारा सर्टिफिकेशन भी आउटडेट हो जाएगा, यानी कि जो नॉलेज आपने 2021 में गेन करी है वो नॉलेज आपकी 2022 में नहीं चलेगी। क्यों नहीं चलेगी? द रीजन इज क्योंकि चीज़ें अपग्रेड हो जाती हैं, चीज़ें अपडेट हो जाती हैं, चीज़ों में नई नई चीज़ें और ज़्यादा ऐड होती रहती हैं, नए फीचर्स ऐड होते रहते हैं, पुरानी चीज़ें गायब होती रहती हैं, राइट। तो गूगल कहता है कि अगर आपने 2021 में कोई सर्टिफिकेशन लिया दैट्स एब्सोल्युटली ग्रेट, बट आपको उस सर्टिफिकेशन को वापस रिन्यू करना पड़ेगा 2022 में, राइट। या अलग-अलग कोर्सेज के अलग-अलग टाइम ड्यूरेशन है, किसी का 1 ईयर होता है, किसी का 2 ईयर होता है, किसी का 3 ईयर होता है, राइट, किसी का लाइफ टाइम भी होता है। कुछ ऐसे सर्टिफिकेशंस हैं जहां पर जैसे हम कॉन्सेप्ट्स की बात कर रहे हैं, राइट, तो कॉन्सेप्ट्स में लाइफ टाइम कॉन्सेप्ट सेम ही रहते हैं, कॉन्सेप्ट्स नहीं बदलते हैं, राइट। तो here are different certifications जो आप ले सकते हैं, जैसे गूगल एड्स डिस्प्ले है, सर्च एड है, मेजरमेंट से रिलेटेड सर्टिफिकेशन है, वीडियो सर्टिफिकेशन है, शॉपिंग एड सर्टिफिकेशन है, and then Google ads app certification है। तो जितने भी पॉपुलर तरीके के हम एड्स रन करते हैं उनसे रिलेटेड आप देख सकते हो सर्टिफिकेशन है। एंड अलॉन्ग विद दैट ये केवल सर्टिफिकेशंस के लिए आपसे केवल असेसमेंट ही नहीं करवाते हैं, ऐसा नहीं है, ये आपको कंटेंट भी देते हैं। So if you are going ahead and clicking on this get start thing over here, right, तो आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा आपको कंटेंट भी देते हैं, राइट। सो यहाँ पर आपको कंटेंट भी मिलता है, फाइन। तो बड़े सारे सर्टिफिकेशंस के अप्रोचेस हमने केवल गूगल के जो मेजर सर्टिफिकेशंस हैं उनको हमने डिस्कस किया जो वास्तव में डिजिटल मार्केटर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये गूगल फॉर एडुकेशन भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल फॉर एडुकेशन है, and this is for grow and succeed in K twelve और higher education through a curated set of training for educators, students and school leaders, right. तो ये उन लोगों के लिए। फाइन गाइस, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया कि जो हमारे अलग-अलग गूगल रिलेटेड सर्टिफिकेशंस दो मेजर हैं वो कौन से हैं और किसको हम किस तरीके से हम उनको अचीव कर सकते हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.